जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Montina-L Syrup को आमतौर पर बच्चों को एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहना, छींकना, खुजली, सूजन, जलन और आंखों में पानी आने के इलाज के लिए डॉक्टर की पर्ची में लिखा जाता है। यह दमा और त्वचा की एलर्जी के इलाज में भी मदद कर सकता है। बताए गए Dose, समय और तरीके से खाने से पहले या खाने के बाद में यह दवा अपने बच्चे को एक निश्चित समय पर दें। दमा के लिए Montina-L Syrup को शाम में या शारीरिक गतिविधि से दो घंटे पहले दें। एलर्जी के लिए लक्षणों के शुरू होने के समय के आधार पर इसे सुबह या शाम में देना सबसे बेहतर होता है। अगर आपके बच्चे को दोनों है तो इसे शाम में दें। कुछ नियमित खुराक लेने के बाद आपका बच्चा बेहतर महसूस करना शुरू कर सकता है। हालांकि आपको अधिकतम लाभ सुनिश्चित करने के लिए।